स्रिष्टी बच्पन से ही दिखने में सुन्दर नहीं थी लेकिन अमीर बाप की बेटी स्रिष्टी पर उसकी मा जान छेड़कती मेरी बेटी कितनी प्यारी है भगवान सब को स्रिष्टी जेसी बेटी दे स्रिष्टी धीरे धीरे बड़ी होती है एक दिन स्रिष्टी की सहली कहती है तो दिखने में कितनी अजीब सी है लेकिन मैं जानती हूँ हम सब में सबसे अच्छी शादी तो तेरी ही होगी तेरे पापा अमीर जो है और बता आने सकते यर दहिच तो हर कोई देता है ये क्या ज्यादा ले जाएगी अपने पते के लिए अरे बड़े शहर में कोठी है इसके पापा की अरे पापा की है ना कौन से इसकी है इसकी होती तब तो कोई भी लड़का इससे शादी कर लेता अरे पापा के मतलब पापा की है तो मेरी ही है ना किस ने कहा स्रिष्टी समझ जाती है कि उसे किसी भी हालत में माबाप की सारी प्रॉपटी को अपने नाम करना है लेकिन कैसे? एक दिन स्रिष्टी का भाई शीनू कहता है बहन क्या कर रही है? तुझसे एक बात करनी है अरे हाँ हाँ करना, मैं तो तेरी बहन हूँ बहन, मेरी लाइफ में ना एक लड़की है, बहुत अच्छी है मैं सोच रहा हूँ माँ और पापा से बात करूँ शादी के लिए स्रिष्टी को समझ में आ जाता है कि भाई की शादी होते ही भाभी उसे एक दिन भी घर में बरदाश्ट नहीं करेगी स्रिष्टी ये सुनकर नजाने क्यों खुश हो जाती है अरे भाई तो क्या हुआ लड़की तुझे तो पसंद है ना शीनू को लगता है कि बहन उसे समझ रही है वो इस बात से अंजान होता है कि उसकी बहन की मंशा पूरा घर हड़पने की है स्रिष्टी अपनी मा से कहती है ममे मुझे तो बहुत चिंता है पता है शीनू क्या कर रहा है अरे क्या कर रहा है वो तो काम पर जाता है और वापस घर आता है नहीं न मा वो यही तो नहीं कर रहा बागी सब कर रहा है आपको पता है उससे प्यार है और वो भी एक शादी शुधा लड़की से यह क्या हो गया मैं सुसाइटी में क्या मूँ दिखाऊंगी अरे तेरे पापा तो यही कहेंगे कि मैं नहीं उससे बिगार दिया है मा देखो मेरी बात मानो पापा पर भी विश्वास करने की जरूरत नहीं है अब आप ही बताओ पापा इतनी देर घर के बाहर रहते हैं क्यों बोलो अरे बेटा वो तो नौकरी करते हैं ना तू बहुत भोली है मा पापा का ओफिस तो साथ बज़े खत्म हो जाता है लेकिन देखो कितनी देर से आते हैं अरे नहीं नहीं बेटा ऐसे कोई बात नहीं है शृष्टी मा को एक औरत से बात करते पिता की फोटो दिखाती है देखो मा कैसे हैं पापा मैं ना कहती थी कि पापा सही नहीं है मैं तेरे पापा से बात करूंगी देख फोटो मुझे ओ ओ मा वो तो डिलीच हो गई लेकिन चल तूने तो देख लिया ना पापा से बात में बात कर लेना और हाँ मेरा नाम बिलकुर मत लेना हा मा अब क्या था स्रिष्टी के मा और पिता के बीट जगड़ा होना शुरू हो जाता है स्रिष्टी के मन में क्या चल रहा था कोई नहीं जानता था एक दिन मा स्रिष्टी के लिए एक लड़का देखा है वो लोग शाम को उसे देखने आने आने वाले हैं और हाँ मा एक खुशकबरी मैं और पापा मिलकर एक नया बिसनिस ट्राइ कर रहा है शाम को लड़का आता है साउले रंग का स्रिष्टी को तो बिल्कुल भी पसंद नहीं आता लड़की की मा कहती है लड़की का चहरा तो कोई खास नहीं लेकिन अगर मेरे बेटे को आप लोग सेटल कर दे तो मैं उसकी शादिय आपकी बेटी से करवा दूँ स्रिष्टी को लड़का बिल्कुल पसंद नहीं था उसे भाई पर गुस्सा आ जाता है लड़के वालों के जाने के बात कहती है मा देखा शीनू मेरे लिए कैसा लड़का लेकर आया ना दिखाने लायक ना सुनने लायक सेटल भी नहीं वो भी हम करे अरे मा मैं जानती हूँ ये मेरी शादी किसी भी गर में क्यों करवाना चाहता है अरे कैसी बात कर रही है बहन तूने तो देखा ना लड़के को मैंने ही मना कर दिया तुससे शादी के लिए जिसने लड़का बताया था उसने उसकी बहुत तारीफ की थी बात आई गई हो जाती है लेकिन स्रिष्टी का मन शांत नहीं होता क्या करू कुछ समझ में नहीं आ रहा मेरी शादी हो गए तो ये लोग पूरी प्रापर्टी शीरों के नाम कर देंगे मेरे हो तो खुश लगी गई नहीं तबी स्रिष्टी को आईडिया आता है वो किसी वकील को फोन करती है जी देखे अगर आपके ममी पापा का तलाख हो जाता है तो आपकी पिता की आधी प्रापर्टी आपकी मा के नाम हो जाएगी फिर उसे वो किसी को भी दे सकती है सुष्टी अब मा को बेटे के खिलाफ भरती है मा शीनू पर नजर रखा करो वो जिस लड़की के प्यार में है न वो शादी शुदा है यहां आएगी सारा पैसा रुप्या जमीन जाइदा सब भड़ अपलेगी पापा का भी हाल तुम से चुपा नहीं है ऐसा ना हो कि मैं और आप एक दिन सड़क पर भीग मांगे ए भगवान मैं तो जीते जी मर जाओंगी अगर ऐसा हो गया तो ऐसा हो गया नहीं मा ऐसा ही होगा अभी समय है आगे का सोच लो मैं तो कहती हूँ पापा से आधी प्रॉपर्टी लेकर अलग हो जाओ पापा की आधी प्रॉपर्टी भी हम लोगों को अगर मिल जाती है न तो अगले साथ जनम सफल समझो बिचारी मा बेटी के कहने पर पती से तलाक लेकर अलग हो जाती है सृष्टी अब पैसो से गाड़ी और अपने दूसरे महंगे शौक पूरे करने लगी उसके दोस्त भी उसके पैसे इस्तमाल करते सृष्टी कल तुम कहा थी मैं सारा दिन घर पर अकेली थी तो मैं क्या करूँ मैंने ठेका तो नहीं लिया है न तुम्हें संभाल लेगा मा को सृष्टी से ये उमिद नहीं थी वो बैठ कर रोने लगती है वहीं उसका पती यानि कि सृष्टी के पिता आ जाते हैं मैं जानता था कि तुम्हारा यही हाल होगा तो आपने मुझे रोका क्यों नहीं मैं रोकता तो तुम रुकती क्या सृष्टी के कहने पर तुमने मुझ पर अपने बेटे पर शक किया लगिन तुम ये भूल गई कि कैसे हम दोनों ने मिलकर जीवन में इतना सब खड़ा किया मा पती के गले लग जाती है मुझे बाफ कर दीजी मैंने आपकी कमाई का एक बड़ा हिस्सा गवा दिया कोई बात नहीं तुम साथ हो तो मैं ऐसी साथ प्रॉपर्टि घड़ी कर दूँगा तब ही वहां सृष्टी आ जाती है रोते हुए मा, मायंक ने मुझे छोड़ दिया वो बोल रहा था जब तक मेरे पास पैसे थे तब तक ही वो मेरे साथ था पापा, मा, मुझे माफ कर दीजिए